एक बाप चाता था अपने छोटे से बच्चे को कि वो पैसा गमाना सीखे तो उसको बोल दिया कि आज तुझे खाना तभी मिलेगा जब तू एक पैसा लेकर आएगा मेरे हाथ में देगा तुझे खाना दूगा में तो वो गया तो अपने चाचा के पास चला गया चाचा को है कि मुझे पैसा तब हैं मिलेगा यहाथ में एक रुपया हो तो चाचा नै एक पैसा होगा इक रुपया होगा जो कि तो द्यू इतकल देकान डे थे अक ही बोला जब तो एक रुपय लेकिया तुझे तभी मिलेगा अपर अगले दिन मोच अब चाचा से डीलि दिन तो मांग नहीं सकते समझ में आता है अगले दिन किसी ओर रिष्टिदार के पास को भी उसने एक रुपय दे दिन फिर वो कुए में फैक दिन समझ मैं रहा है और फिर उसको खाना दे दिया ऐसे करके डीली उसको बोलते तो एक रुपए लाएगा तो तुझे खाना मिलेगा सारे रिष्चिदार खतम हो और जिसी से मांग के ला रहा था उन रिष्चिदारों को पापा ने बोलते कि अगली बार तुने पैसा दिया मेरे के बच्चे को तो तेरी खहर नहीं एक दिन ऐसा था कि वो चाचा के पास गया पापा के पास प्राइब धुखा पर उसको पता लगा कि अब एक रुपाय नहीं दूंगा तो उस बच्चे ने निराश हता आश को के वो काउं में घूमता रहा एक जगा पे एक लकड हारा ल मुझे एक रुपया आप मुझे एक रुपया दे सकते हो क्या ऐसे उसने पूछा आप मुझे एक रुपया दे सकते हो क्या बोले कि दे तो सकता हो लेकि उसके लिए तुम्हें काम करना पड़ेगा तुम्हें क्या काम करना है बोले कि मैं लकडी काट रहा हूं लकडियों को तो आपर वहां पे जचाना है मैं तुम्हें एक रुपया दे दूंगा तो वो तीन घंटे तक लगडियों को जचाता रहा जचाता रहा पूरा काला अँगया ठक गया और फिर जब उसने एक रुपया हाथ में देखाना उस दिया उसको काम करने के बाद है उसने बत्ति में और फिर वो गया अपने बापा के पास पैसे अपनी जिसे मत पैसे बस उसके बाद से ना उसके बाप ने उससे पैसा नहीं मंग गए खाने के लिए क्योंकि उससे यही पार्ट पढ़ाना था कि ऐसे की वेल्यू क्या होती है और कमाया कैसे जाता है तो बच्चा सीख गया कि कमाया कैसे जाता है तो समझो यहाँ पर हर एक छोटी-छोटी चीज ना महिने रखती है तो यह ऐसा मत सोचो कि हम लोग कमा नहीं सकते